Hi everyone, today on birth anniversary of our famous poet Ravinder Nath Tagore, आज मैं आपसे शेयर करूंगी उनसे ही जुड़ी हुई एक छोटी सी कहानी। एक बार रविंद्रनाथ टैगोर और गांधी जी एक जगह एक साथ ठहरे हुए थे। किसी कार्यक्रम में जाना था उन्हें। सुबह उन्हें देरी न हो, Gandhi ji became ready so fast. वे झटपट तैयार हो गुरुदेव का वेट करने लगे। बहुत समय बीत गया, गुरुदेव बाहर ही नहीं आए। तो गांधी जी उनके कमरे में चले गए, उत्सुकतावश कि इतना समय क्यों लग रहा है। As he went inside, he saw Ravindranath आईने के सामने बड़े इत्मीनान से बैठे हुए अपने लंबे बाल और लहराती दाढ़ी सवारे चले जा रहे हैं। बट फॉर गांधी जी इस शारीरिक साज सज्जा का कोई मतलब ही नहीं। It was mere a wastage of time for him. वे गुरुदेव से बोले, आप क्या इन बेकार कामों में अपना समय नष्ट कर रहे हैं, और वो भी इस उम्र में। सौंदर्य बोध से जागृत कवि रविंद्रनाथ टैगोर मुस्कुरा उठे एंड he replied, जब जवान था तो इस साज सज्जा की तो ज़रूरत न थी, अब बूढ़ा हो गया हूँ तो मुझे इसकी बहुत ज़रूरत है, और वैसे भी मैं तो अहिंसा के ही नियमों का पालन कर रहा हूँ। चकित भाव से with an interrogative look Gandhi ji उन्हें देखने लगे। Then again Gurudev replied, खूबसूरती को देख सभी अच्छा महसूस करते, बदसूरती अक्सर खीज और गुस्से का सबब होती। बेतरतीब और अस्त व्यस्त माहौल सभी को परेशान कर जाता, और इस तरह अपने को सजा कर रखना, महकाए रखना अहिंसा के ही सिद्धांत का पालन हुआ। In this way, Tagore, who actually realized beauty, presented another definition of ahimsa. अगर हम अच्छे ढंग से किसी के सामने जाते और उन्हें हमें देखकर अच्छा लगता तो हमने अहिंसा के सिद्धांत का पूरी तरह पालन किया। सुंदर लगना अहिंसा है। सुंदर लगना किसी को सुख पहुंचाना है। सो सौंदर्य में भी अहिंसा छिपी हुई है। Thank you, that is all for today.